संखारा आपने सुना होगा इधर मेरे एक मित थे ML संखवार वो BSNL में थे तो उनका नाम जब संखवार बोलते थे तो मुझे लगता था कि संख जो बजाते हैं जिसमें से आवाज आती है कुछ उससे सम्मंदित होगा बहुत पुरानी बात है मगर जब संखार का मैंने धन किया तो मैंने पाया कि वो सारे लोग वही पुराने पाली के वही पुराने बुद्ध की संस्करती की लोग हैं और साथ में धम चक भी हो तो आप समझ जाईए कि ये जगे पुरानी ऐसी जगे जहाँ पर संखार का अध्यन या संखारों का अध्यन या संखारे का अध्यन कराया जाता है। संखार जो सब्द है उसको बात के जो संसकाइद भासा है उसमें संसकार बोला जाता है जैसे कहते हैं संख फूक दिया अब संख का फूकना क्या होता है संख में फूक मारकर आवाज निकालना संख का फूकना नहीं है बेसिकली अपने जो संखार है उनको निकालना उनको जड कि जो संखार होता है या संसकार होता है वो है क्या जब भी आप कोई काम करते हैं या कोई चीज देखते हैं या कुछ सुनते हैं या कुछ चकते हैं या किसी चीज का इसपर्स करते हैं तो उसके जितने भी गुण होते हैं जैसे आपने चखा तो वो खटा है या मीठा है या थीका है या फीका है आपने छूके देखा तो मुलायम है वो सक्त है या दब-दवासा है लिब-लिवासा है या आपने सूंगा तो वो आपको सूंगने में अच्छा लगा, थीका है, या हलका है, या स्मेल वाला है, खुसू वाला है, बदू वाला है आपने देखा तो आपने देखा कि वो द्रसे कितने रंगों का है कितनी उसके आकरती है, कितनी लंबाई है, कितनी चोड़ाई है, कितनी गहराई है या आपने उसको अगर सुंगा तो सुंगने के बाद में आपने देखा ये जो Sperse, यहनि कि आप जो उसे टॉच्च करते हैं, या देखते हैं, या सुनते हैं, या सुनते हैं, या चकते हैं ये सारी जो information है, वो सारी information डेटिलाईज होके, डेटल में चेंज होके vibration में चेंज होके, और वो body के अंDर store हो जाती है जो इस्टोर हो जाती है उसको बोलते हैं संया यानि संग्या यानि मैमोरी और जब वो फाइल के साथ में हम अपना एक निर्णे जोड़ देते हैं एक मन जोड़ देते हैं या पहले से हम उसमें ये जोड़ देते हैं कि यह अच्छा है या खराब है या यह हमारे लायक है या नहीं या अच्छा है ना खराब है या खराब भी है और अच्छा भी है दोनों बात हैं, तीनों बात हैं जब उसमें हम जोड देते हैं तो वो पूरी का पूरा जो system या फाइल बनती है उसको संखार बहुते है यानि जो संखार है जानवर इसका नाम नहीं रख पाते हैं मगर वो पहचानते हैं जैसे खाने का सेव है एक वार हम सेव को जब हम खाते हैं तो खाने के बाद में उसका नाम सेव रख देते हैं एपल रख देते हैं और फिर हमें एपल के सारे गुणसोत उसके नाम से पता चल जाते हैं तो हमें memory के अंदर उनके सरीर के अंदर वो सारी जानकारी स्टोर होती देती है उसको संखारा बोलते हैं जब वो अपना मन जोड़ देते हैं उसमें कि ये चाहिए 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 या ये नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं चाहिए या चाहिए भी उसका एक नाम बन गया इसको आप ऐसा समझेए जैसे आपके हाथ में जो mobile है mobile में अगर कोई चीज़ आप store करते हैं, कोई photo खीशते हैं या कोई sound record करते हैं या कोई file उसमें save करते हैं तो वो कोई नाम मंगती है उसके बाद में वो अपने गुण के साथ में वहाँ जमा हो जाती है और उस खाने में चले जाती है जैसे फोटो वाला फोटो गैल्री में चला जाएगा जैसे साउंड वाला साउंड गैल्री में चला जाएगा तो वो सारे वहाँ जाके श्टोर हो जाते हैं फिर आपको सिर्फ उसका नायम टाइप करना होता है और वो निकलके बाहर आ जाते है अपने गुण के साथ में. ये सारे के सारे संकार यानि संसकार बोलते हैं और जब इनकी एक चैन बन जाती है तो उसको संखती बोलते हैं या संस्क्रती बोलते हैं. ये संखार जो होता है बहुत साधर्ण होता है संखार बनता कैसे है इसके दो तरीके होते है एक तरीका तो वो है जो हम पूरे दिन में जो काम करते हैं और जो काम देखते हैं उसमें पांच चीजे मिलके एक संखार बनाती है पांच चीजे कौन-कौन सी है एक है उसके अंदर रूप अगर आपने नाम रूप वाला वीडियो देखा हो तो आप देख लीजिए उसमें जो रूप है रूप बोलते हैं फिजिकल मैटियल को यानि कि जो पधार्त जितने भी अबेलेबल हैं उन सारे पधार्तों को दुनिया में जितने भी जो भजन रखते हैं जो जगे गेड़ गेड़ते हैं वो सारे के सारे पधार्त रूप में आते हैं हमारा जो सरीर है वो रूप में आता है जानवर का सरीर रूप में आता है पेड़ जो है रूप में आता है या किताब है या जमीन है या पानी है या आस्मान है ये सब रूप में आते हैं मट्रियल में आते हैं और इसमें चार चीज़ जो जोड़ी होती है वो होती है इसमें मन यानि मन जो बना होता है वो चार प्रकार की चीज़ों से मिलके बना होता है कैसे बनता है? मन का कोई बजन नहीं होता मन कोई फिजिकल चीज नहीं है यानि कि जो रूप होता है उसी में वाइबरेशन के चेंज से मन बनता है मन का कोई बजन नहीं होता है कोई आयतन नहीं होता है कोई जगे नहीं घेरता मन बलकुल वाइबरेशन का सिस्टम होता है वाई जहाज आपने आँखों से देखा और उसका जितना दृस से है वो सारा का सारा आपकी आँखों से डिजटल फ़ार में चेंज होगा, यानि कि जो रेज आ रही है ये लाइट ही वो आँखों के रेटिना पे आएंगी और वहाँ से वो डिजटल कोड में चेंज हो जाए यानि energy में बदल जाती है vibration में बदल जाती है फिर वो जाती है memory के पास में यानि कि जो हमारी पहले से memory store है memory में वो match करते है कि ये वाली information पहले कभी आपने देखी है या नहीं देखी है अगर आपने जहाज देखा है तो आप फट उसको पचान लेंगे तुरंट कह रहे हैं यह तो जहाज है और अगर नहीं देखा है तो कोई आपको बताएगा कोई पड़ेगा या आप उसका एक पिच्छर बनाके खाली एक ऐसे ही बिना अट्रेंडम नाम से क्योंकि नाम आपको पता नहीं है आप उसको इस्टोर कर लें वो इस्टोर हो जाएगी इस्टोर होने के बाद में फिर आप देखेंगे कि वो जहाज आपको कैसा लगा अच्छा लगा या खराब लगा सारे प्रकार के जितने भी कारणों जितनी भी मेमोरी हैं वो मिलके तैख करेंगे कि आपको जहाज अच्छा लगा या नहीं उसका रंग अच्छा लगा या नहीं उसका चाल, उसका धुआ, उसकी आवाज आपको अच्छी लगी या या नहीं उस सारी स्टोरीज जितनी भी उसमें मेमोरीज होगी जितनी भी उसके साथ गुण होंगे वो सारे सारे store होंगे और उसके साथ में आपका एक judgment जुड़ जाएगा कि या अच्छा लगा या खराब लगा या ना अच्छा लगा ना खराब लगा इसके साथ ही वो store हो जाएगी वो जो storage होता है उस पूरे storage इसको बोलते है संखारा अब वो संखारा बन गया और ये संखारा जब बहुत ज़्यादा गहरा हो जाता है और बारबार रिपीट करते हैं इसको तो ये बनता है वियाना यानि विग्यान तो जो ये चार चीज हैं जिसके अंदर एक आपका रूप हुआ जो इसके अंदर पूरा सरीर आता है और चार चीज मन हो गई मन के अंदर आपने सबसे पहले देखा उसको देखने के बाद में वो सारा का सारा डीटल फॉर्म में होके आपकी मेमोरी में गया मेमोरी में होने के बाद में वो संखारे में गया और संखारे के बाद में उसमें फिर वेदनाय जुड़ जाती है वेदनाय वो पार्ट होती है जो आपको एक्ट करने के लिए संखारा कहता है कि ये आपको चाहिए तो आप कैसे प्राप्त करेंगे और आपको नहीं चाहिए तो वो वेदना कैसे आती है और वो गहरे हो जाते हैं तो फिर वियाना बनता है यह चार चीज के combination से यानि के वेदना, सैया, संखारा और वियाना यह चार का combination होता है प्लस रूप, पांचों को मिलके पंच इसकंद बोलते हैं यानि पांच चीजों का समू बोलते हैं इस पांच चीजों के समू से बनता है पूरा का पूरा संखारा जो आपकी बोडी में एक्टिविट होता है यह दिन में लगातार हजारो वार बनता रहता है हजारो वार यह बिगड़ता है यानि ये खतम भी होता रहता है ये बनता भी रहता है जैसे आप motorcycle लेके अगर सलक पर चलाएंगे तो सलक पर जितने भी द्रसे आपने देखे हैं वो सारे द्रसे जब आप जहां motorcycle लोकेंगे ये hand to hand वो खतम होते रहते हैं यानि कि वो आपकी store नहीं होते बहुत जारा गहरी memory में नहीं जाते आपके mind में वो छाप नहीं छोड़ते वो सिर्फ बनते हैं और बिगर जाते हैं मगर अगर कोई खास बात बीच में हो जाए कोई accident हो जाए या कोई गड़ा आ जाए या कोई जगे जानी पचानी आ जाए जो पहले से आपकी memory में store है तो वो और ज़्यादा मजबूत हो जाएगी या जिसको आप कहेंगे कि ये मुझे याद रखना है तो वो गहरी memory में चली जाएगी दूसरे तरह का जो संखारा होता है वो होता है जो बर्थ के साथ आता है और पहले से ही हमारे सरीर के अंदर होता है जानवर में भी और हमारे अंदर भी उस संखारे को अपना जितना भी करम है वो भोगना होता है यानि जो संखारा कमंड लेके आया है हमारे सरीर में संखारा कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ लेके आता है और उसने जैसा वो software लेके आया है और जैसा program वो लेके आया है उस program को वो activate करेगा ही ऐसा नहीं हो सकता कि संखारा जो birth के साथ आता है वो बिना activate हुए खतम हो जाए संखारे की एक खास बात होती है इसको particular समुत्पात का संखारा बोलते हैं जो पहले से birth के साथ संखारा आता है बर्त के साथ में जो code आता है बर्त के साथ में जो ये बात आती है कि आपको जीवन में किस तरह से वैवार करना है क्या आपका बेवरे बैटन रहेगा आपका सरीर कितना बीमार रहेगा कितना स्वस्त रहेगा आपकी वाणी कैशी रहेगी कैशी नहीं रहेगी यानि कि ये मन से, काया से और वचन से तीनों प्रकार से एक्ट करता है इससे छुटकारा नहीं होता यानि जो body के साथ में, जो जब हम पैदा होते हैं, उसके साथ में जो संखारा body के अंदर आता है, जो मन body के अंदर आता है, जब तक वो पूरा act नहीं होगा, जब तक आप उसे भोग ने लेंगे, वो किसी भी हालत में आपका पीछा नहीं छोड़ेगा, वो अच्छा भी हो स बुलकुल अच्छी तरह से रहेंगे, और संखारा अगर वो पाप कर्मों का है, तो आप बीमार रहेंगे, आप परिशान रहेंगे, आपकी वानी खराखराब रहेंगी, यानि मन से, वचन से और करम से आप पूरी तरह से परिशान रहेंगे, ये जो संखारा होता है, ये 52 प्रकार से आप behave करते हैं और 52 प्रकार से behave जो बताए है भगनवान बुद्ध ने 128 प्रकार के कारणों से मिलके बनते हैं यानि सारे जितने भी कारण हैं वो टोटल मिलाके 128 कारण है और 128 प्रकार से के कारणों से 52 प्रकार का मन बनता है यानि बावन प्रकार का संखारा बनता है जो आपके सरीर में एक्टिविट हो जाए अगर आप ध्यान देंगे एक मा के पेट में अगर दो बच्चे हैं और जो बिल्कुल टुइन हैं एक से हैं और दोनों ही मेल या फीपीमिल हैं दोनों का रूप रंग एक्सा है सारी बाते उनकी एक्सी है मगर उनके वैवार बिल्कुल अलग-अलग होते हैं यानि जितने भी परिवार के अंदर मनुस्य हैं बेसक उनके मावाप एक से हैं मावाप सेम हैं, खाना पीना सबका सेम हैं अगर परिवार में पांच बच्चे हैं, छे बच्चे हैं, चार बच्चे हैं, दो हैं, उन सब का वैवार बिल्कुल अलगल होता है, जो उनके बर्त के संखारे के इसाब से आगे काम करता है, संखारे खतम किये जा सकते हैं आपके जीवन में, अगर आप मनुस्य हैं, तो जैसे अरत लोगों ने किये, संखारे बढ़ भी जाते हैं, जैसे जैसे आप एक्ट करेंगे, विपस्तना में आप देखेंगे कि संखारे किस तरह से काम करते हैं, और संखारे किस तरह से एक्ट करते हैं, और जीवन को कैसे प्रभावित करते हैं, संखारा यानि जो संस्कार ह उनका प्रभाव जीवन पे हर समय रहता है जो संखारा हमारे सरीर में टेंपरिवी बनता है वो ठीक ऐसे होता है जैसे समुंद के किनारे या नदी के किनारे जब आप रेत पे एक लकीर खीशते हैं तो लकीर समुंद का पानी आने के बाद या दरिया का पानी आने के बाद न दूसरे तरह के जो संखारे होते हैं वो लगबग ऐसे होते हैं जैसे आपने पक्की मिट्टी की खेत में बनाय हुए होते हैं उनको निकलने में हटने में थोड़ा समय लगता है और कुछ संखारे ऐसे होते हैं जो पत्थर के उपर लकीर के समान होते हैं जिनको जाने में बह बहुत ज्यादा देर से वो जाते हैं जो पर्मानेंट जैसे संखारे होते हैं मगर संखारा कोई भी पर्मानेंट नहीं होता जो हमारे सैंसिस से संखारे बनते हैं यानि कि हम पूरे दिन जो सैंसिस से संखारे बनते हैं वो सैंसिस के खतम होने के बाद ही अपने आप खतम हो जाते हैं जैसे हमने पूरे दिन के अंदर या महिनों में या सालों में जितने संखारे बनाए हैं आख से, नाख से, कान से, मुह से, जी से या सरीर से तो ये संखारे हमारे सैंसिस के हमारे बॉड़ी से बनाए हुए संखारे होते हैं ये अगर वियाना में ना बदलें और गह गहरे संखारे ना बने तो यह हाथ के आज चले जाते हैं इनमें जो गहरे बन जाते हैं वो भी बाद में निकल जाते हैं जैसे कोई व्यक्ति है और किसी व्यक्ति को बहुत ज्यादा पैसे का लालच है तो पैसे के लालच का जो संखारा है जो संखार है वो डे बाइडे डे यहाँ तक कि वो पैसे को लेकर पेचेन और बीमार भी हो जाता है और डिप्रेशन में भी जाता है जहाँ उसकी डेथ की फाइल खुल जाती है और वो उसी में चला जाता है यह संखारा लाश्ट में उसके साथ ही जाता है यानि कि वो जब death होगी तो संखारा यही strong बनके आगे जाएगा यह जैसे जैसे प्रतित्य समुत्पाद आएगा मैं आगे इसको बताऊंगा कि यह कैसे काम करता है किसी को खाने का संखारा है किसी को सोने का संखारा है किसी को आलस का संखारा है किसी को बहुत ज़्यादा भागने दोडने का संखारा है किसी को बेचैनी का संखारा है किसी को बहुत ज़्यादा परिशानी का संखारा है संखारे हजारों तरह के होते हैं उनके बहुत सारे प्रकारश हो सकते हैं, कैई के संखारे मिलके आपस में संखारे बनाते हैं, मगर ये 52 प्रकार के संखारे अगर किसी के समूम हैं तो अलग लग तरह के हैं और 128 प्रकार के तत्वों से यानि के कारणों से मिलके बनते हैं, इनके गुर्ब बहुत सारे हो सकते हैं कई के संखारे मिलके अलगतर का व्यवार बनाते हैं इसनिए प्रितत्य समुत्पाद की ये सेकिन्ड कड़ी है संखार संखारा या संखारे संखार या संखारे या बहुत सारे संसकार ये संखार बहुत इजी है बहुत सारे लोग इसको अच्छी तरह से देखते हैं और 24 गंटे इसकी प्रेक्टिस करते हैं इसको समझते हैं अगर आप देखेंगे जीवन में कि आपको किस तरह का संखारा है तो आपको पता चल जाएगा कि संखारे कैसे काम करते हैं जैसे आपने खाने का सामान देखा और आपके जीवन में पानी आ गया इसका मतलब खाने का सामान देखते ही आपका संखारा एक्टिवेट हो गया और उसने एक्ट किया और आपको फल सरूप पानी या मुँमे पानी आने का सिगनल उसने भेजा धन्यवाद आपसी अक्राइब टा बादे में आन्यवाद एवर यजा जान्यवाद यजिए Cand hypoth इंड एव बादे अखसी आपसस्त। अखस्त। एवर बादे में आपस्त। पसके आपको चुछाई से लिए देग्पस्त। अपस्त। आपको च्छाई पर पसस्त। प्रवाइ प्रवाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो . कर दो कर दो कर दो कि न्यदमें दो कर दो कर दो। कि अटने कि मेंगें दो प्रफटान दो जो जो इसाल वाल को गलों तो और सक चब एक अगा है जान आज किम हैं है वाल कि माइः डेडियों कि अगर प्रफ़ किमा पंगया झाल जा अगा है घाल श्माट बड़ादा भी उड़न कि अड़े लो खाल है टाल कर दो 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 कर प्लिज बन्याथ झाल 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 झाल